आज अभी आईआईटी कानपुर के एक्सपर्ट्स के साथ दिल्ली में जो प्रदूषण का स्तर लगातार एक ठहराव में है, उसको देखते हुए क्लाउड सीटिंग यानी कि कृत्रिम वर्षा की संभावना को लेकर के आज बैठक हुई थी। इसके पहले 12 सितंबर को दिल्ली सचिवालय में हमने एक्सपर्ट मीट की थी और उसमें पहली बार ये प्रस्ताव आईआईटी कानपुर के तरफ से रखा गया था और उसके बाद हमने ये निवेदन किया था कि चूंकि उनका जो एक्सपेरिमेंट है वो बारिश के मौसम में अगर बादल हैं और बारिश नहीं हो रही है उस समय बारिश कराने का है, तो दिल्ली में खासतौर से सर्दियों के मौसम में अगर बारिश कराना हो तो उसका एक प्रस्ताव तैयार करें। आज आईआईटी कानपुर ने इस बात को रखा है कि वो खासतौर से अगर 40 परसेंट भी अगर क्लाउड है तो बादल हैं तो बारिश करा सकते हैं। उसके लिए आज बैठक में तय हुआ है कि कल वो अपना एक प्रस्ताव, डिटेल प्रस्ताव जो है वो सरकार को भेजें और उस प्रस्ताव को हम आ, कल अगर उनका प्रस्ताव आ जाता है तो Supreme Court के सामने भी इस प्रस्ताव को हम रखेंगे, क्योंकि उसमें बहुत तरह के जो है वो परमिशंस चाहिए। तो अगर सभी लोग मिल करके एक साथ प्रयास करते हैं तो उनका अनुमान है कि अभी आगे दिल्ली में 20-21 के आसपास बादल होने की संभावना है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने उनसे कल प्रस्ताव भेजने के लिए कहा है और फिर कोर्ट के सामने उसे प्रस्तुत करेंगे।
सर कितना समय सर लग जाएगा कितना समय लग जाएगा?
और देखिए, उसमें अब डिटेल प्रस्ताव तो कल वो हमें सबमिट करेंगे, लेकिन अभी टारगेट ये है कि अगर 20-21 में अगर बादल दिख रहे हैं और परमिशन सभी मिल जाती हैं इस दौरान, तो पहला जो है पायलट वो कर सकते हैं।
ये कब तक राहत मिल सकती है इससे कि अब दिल्ली वालों को पॉल्यूशन?
नहीं, सभी लोग उसी के लिए प्रयास कर रहे हैं कि जो चूंकि एक विपरीत मौसम की स्थिति बनी हुई है, हवा की गति काफी कम है, टेम्परेचर डाउन जा रहा है, तो इसलिए जितने सोर्सेज हैं उस पर काम किया जा रहा है। विंटर एक्शन प्लान के तहत काम हो रहा है, ग्रैप के नियम के तहत काम हो रहा है। कल माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कई सुझाव दिए, उस पर हमने काम शुरू किया है। तो प्रयास हमारा जारी है कि जल्द से जल्द जितने ये सोर्स हैं उसको ज्यादा से ज्यादा कंट्रोल किया जाए, जिससे इसका प्रभाव कम हो सके।